Bigg Boss 18 से एविक्शन पर इस कंटेस्टेंट का रो रोकर हुआ बुरा हाल। Bigg Boss 18 की शुरुआत हो चुकी है तो वहीं घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुई ये कंटेस्टेंट फूट फूट कर रोई। Bigg Boss 18 को शुरू होते हुए एक हफ़्ता होने जा रहा है और घर में मौजूद कंटेस्टेंट ने कंटेंट देना भी शुरू कर दिया है और हर रोज किसी न किसी कंटेस्टेंट के बीच तू तू मैं मैं होते हुए देखा जा रहा है। तो वहीं Bigg Boss के घर में नॉमिनेशन टास्क भी हो गया है, जिसमें इस बार घर से एविक्ट होने के लिए कुल पाँच सदस्य नॉमिनेट हुए हैं। इन पाँचों सदस्यों में से पहले से ही तय हो गया है कि कौन सा कंटेस्टेंट घर से पहले हफ़्ते बेघर होगा। तो वहीं Bigg Boss इस हफ़्ते जो कंटेस्टेंट नॉमिनेट होगा, वो टीवी की मशहूर एक्ट्रेस है, जिनका नॉमिनेशन के बाद रो रो कर बुरा हाल हो गया है। Bigg Boss अठारह में आते ही घर में यदि किसी इंसान ने लड़ाई शुरू कर दी थी तो वो रजत दलाल और तजिंदर पाल सिंह बग्गा थे, जिन्होंने घर में पहले ही दिन क्लेश करना शुरू कर दिया था। उसके बाद शुरू हुआ विविन डिसेना और चाहत पांडे के बीच। चाहत पांडे खुद को टीवी की सबसे संस्कारी बहू बता रही थी। वो घर में छोटी छोटी बातों पर लड़ती हुई नज़र आई हैं। इसके अलावा घर में पहला टास्क होने से पहले ही कैंसिल हो गया, जिसमें करणवीर मेहरा और अविनाश मिश्रा का नाम सामने आया है। जिसके बाद घर में पहला नॉमिनेशन हुआ, जिसमें करणवीर मेहरा, अविनाश मिश्रा, चाहत पांडे, गुररत्न सदावर्ते और मुस्कान बामने का नाम सामने आया है, जिसके बाद से सोशल मीडिया पर दर्शकों द्वारा कंफर्म कर दिया गया कि मुस्कान बामे का सफ़र इस हफ़्ते खत्म हो जाएगा, क्योंकि मुस्कान बामे शो में कुछ करते हुए नहीं नज़र आ रही हैं, जिसके बाद कलर्स टीवी द्वारा प्रोमो जारी किया गया है, जिसमें देखने को मिल रहा है कि मुस्कान बामे रोते नज़र आ रही हैं। मुस्कान बामे का वीडियो वायरल हो रहा है। वैसे तो आज तक Bigg Boss में पहले हफ़्ते एलिमिनेशन नहीं हुआ, लेकिन Bigg Boss का कोई भरोसा नहीं है, कब नियम बदल दे। यदि वोटिंग ट्रेंड के अनुसार एविक्शन हुआ तो मुस्कान बामे का इस हफ़्ते Bigg Boss 18 में सफ़र खत्म हो सकता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।